नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बेहतरीन होंगे। खूब सारे मज़े आप करते हैं, इसमें कोई नई बात तो है नहीं। और आज हम बात करने वाले हैं कि है जो सीरीज़ हम कंटिन्यू कर रहे हैं उसमें चैप्टर एट की आज बात करेंगे, अध्याय आठ की, जिसमें हम कारक के बारे में जानेंगे। देखिए शीर्षक क्या लिखा है, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, संज्ञा के विकार कारक, यानी डिक्लेंशन ऑफ नाउन। हमें केस पर आज बात करनी है, ठीक है, कि केस क्या है, यानी कारक क्या है। बहुत ही सरल आज का अध्याय है, मैं आपको बता दूं, और एक एक करके सारी चीज़ें कारक के बारे में जितनी भी हैं वो सब आज स्पष्ट हो जाने वाली है। और यकीन मानिए ये वीडियो को पूरा देखने के बाद में कारक के विषय में ऐसा कुछ भी नहीं होगा जो आपको पता नहीं चलेगा, जो आपको मालूम नहीं होगा। और इतने अच्छे से ये नोट्स दिए गए हैं कि सब कुछ आपको अपने आप ही याद हो जाएगा और बहुत ही सरल चीज़ है, सही बात तो ये है, इस वजह से याद भी हो जाएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए क्या लिखा है कि संज्ञा और सर्वनाम के जिस रूप से, ध्यान दीजिएगा, बात संज्ञा और सर्वनाम दोनों की हो रही है। संज्ञा क्या होती है, सर्वनाम क्या होता है, आप जानते हैं। व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं और संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाला शब्द सर्वनाम कहलाता है। तो क्या कहा जा रहा है कि संज्ञा और सर्वनाम के जिस भी रूप से उसका जो संबंध है, जो रिलेशन है, वो वाक्य के अन्य शब्दों के साथ प्रकट होता है, उसे हम कारक कहते हैं। मान लीजिए कि आपने एक वाक्य कहा, क्या वाक्य कहा आपने कि श्याम ने सोहन को आम दिए। तो श्याम क्या कर रहा है? सोहन को आम दे रहा है, ठीक है। अब अगर यहाँ पे ने और को जैसे शब्द हम हटा दें इस वाक्य से, श्याम सोहन आम दिए, समझ में आया क्या? उतने अच्छे से नहीं आया। लेकिन जैसे ही हम इसमें ने लगा देते हैं और को लगा देते हैं सही जगह पे, श्याम ने सोहन को आम दिए, तो ये वाक्य हमारे लिए सरल हो गया, है ना। तो बस इसीलिए यहाँ पे कहा है कि ये जो ने और को है ना, ये क्या है? ये वो चिन्ह है, वो विभक्तियां हैं जो कि कारक को प्रदर्शित करती हैं। जैसे देखिए लिखा है संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों, शब्दों के साथ प्रकट होता है उसे कारक कहते हैं। संज्ञा और सर्वनाम शब्दों के साथ यहाँ पे बताया भी, उदाहरण भी दिए। देखिए क्या लिखा है स्क्रीन पर, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ने, को, से, का, में आदि जो चिन्ह प्रयुक्त होते हैं वो विभक्ति कहलाते हैं। अब जैसे कुरुक्षेत्र के मैदान में पांडवों ने न्याय के लिए कौरवों के साथ युद्ध किया। अब आप एक मिनट थोड़ा सोच के देखिए, अगर यहाँ पे जो रंग रंगीन अक्षर दिखे दिख रहे हैं आपको, रंगीन वर्ण है, वो नहीं होते, शब्द नहीं होते, तो ये वाक्य कैसा हो जाता? फिर तो आप ये वाक्य को ऐसा कहते, कुरुक्षेत्र मैदान पांडवों न्याय कौरवों साथ युद्ध किया।
कैसे समझ में आता? कुछ भी समझ में नहीं आता। जब कारक के विभक्ति चिन्ह लगे हैं तभी तो ये चीज़ें स्पष्ट हो रही हैं। कुरुक्षेत्र के मैदान में पांडवों ने न्याय के लिए कौरवों के साथ युद्ध किया, अब स्पष्ट है। तो यहाँ पे यही बताया है कि इस वाक्य में के, में, ने, के लिए, के रंगीन शब्द छपे हैं, ये सभी कहलाते हैं कारक चिन्ह और इन्हीं को कहते हैं विभक्ति। ठीक है, तो कारक क्या है, विभक्ति क्या है, एक छोटा सा इंट्रोडक्शन तो मिल गया आपको यहाँ पे। अब अगर कोई आपसे पूछे कि भैया ठीक है परिभाषा तो बताइए, तो परिभाषा आपको ये वाली बतानी है जो स्क्रीन पर अभी आप देख रहे हैं। क्या लिखी है परिभाषा? कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के किसी दूसरे शब्द के साथ उसका संबंध जाना जाए वह कारक कहलाता है। मैंने सीधे सीधे पढ़ लिया, आपने सीधे सीधे सुन लिया, सीधे सीधे पूछ रहा हूँ, क्या ये समझ में आया एक बार में? नहीं, अगर आपका जवाब है तो एक बार समझ कर सुन लीजिए। मैंने आपसे ये कहा कि संज्ञा या सर्वनाम के कोई भी रूप से, जिस भी रूप से क्या होता है, वाक्य के बचा हुआ जो वाक्य है उसके किसी दूसरे शब्द के साथ संबंध जाना जाए, रिलेशन पता चले, जैसा कि अभी हमने उदाहरणों में ऊपर देखा, वही हम उसे ही हम कारक कहते हैं। धीरे धीरे परिभाषा और अच्छे से समझ में आती चली जाएगी जब हम देखेंगे कारकों के भेद को, यानी कारक कितने प्रकार के होते हैं। तो चलिए एक एक करके इनको भी समझ लेते हैं। भाई वैसे तो हिंदी में अभी तक हमने जो जो चीज़ें पढ़ी पिछले अध्यायों में, मुझे उम्मीद है आपने ज़रूर पढ़ लिया होगा, उन वीडियो को तो आपने देखा ही होगा, है ना। दरअसल ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें आप एक हाथ से गिनकर बता सकते हैं, यानी चार प्रकार होते हैं लगभग, है ना। तो चार उंगलियां काफ़ी हैं, लेकिन अब इसमें आठ प्रकार हैं कारक में, ठीक है। आपको दो हाथ की आवश्यकता पड़ेगी गिनने के लिए। हिंदी में कारक आठ प्रकार के हैं। कौन कौन से आठ प्रकार हैं? एक है कर्ता कारक, एक है कर्म कारक, एक है करण कारक, एक है संप्रदान कारक, एक है अपादान कारक, एक संबंध कारक है, एक अधिकरण कारक है और एक है संबोधन कारक। ये नाम सुन के थोड़ा थोड़ा आपको अजीब अगर लग रहा होगा तो मैं अभी शुरुआत के लिए बता देता हूँ, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ ताकि एक छवि, एक इमेज आपके मन में जो है बन जाए। कर्ता कारक क्या होता है? कर्ता का मतलब आपको पता है ना, जो कोई काम कर रहा है उसे कर्ता कहेंगे। जो भी हो, एक्स वाई जेड, जैसे श्याम ने सोहन को आम दिए तो श्याम जो है वो क्या हो गया, कर्ता हो गया, ठीक। फिर लिखा है कर्म। कर्म यानी वर्ब की बात हो रही है, क्रिया की बात हो रही है, क्या किया जा रहा है, ठीक है। इसके बाद में है करण कारक, ठीक है, यानी जिस कारण से वो चीज़ें वहाँ पे हो रही हैं, क्रिया की जा रही है, उसकी बात हो रही है। और स्पष्ट तरीके से हम अभी यहाँ पे उसको देखेंगे, समझेंगे, ठीक है। अपादान कारक लिखा है। अपादान का मतलब होता है जैसे कुछ चीज़ों के जब हमें छूटने का बोध होता है ना, रह जाने का बोध होता है, तो उसे अपादान कहते हैं। जैसे मेरी ट्रेन छूट गई, है ना, इस तरह से।
फिर है संबंध कारक, यानी यहाँ पे बात स्पष्ट है, संबंध की बात हो रही है ना, तो रिलेट जो करता है, जो रिलेशन बताता है। अधिकरण यानी जिस बेस पर, जिस आधार पे जो है क्रिया की गई, जो आधार है, जैसे छत पर कपड़े सुखाए, छत पर सुखाए ना, तो वो अधिकरण कारक के अंतर्गत आ जाएगा। संबोधन मतलब किसी को पुकारना, हे अनुज, हे राम, है ना, इस तरह से। तो मुझे उम्मीद है कि लगभग लगभग एक इमेज आपके मन में बन गई होगी कि हम आज के वीडियो में क्या और किस तरह से पढ़ने वाले हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे दी हुई है एक बहुत ही महत्वपूर्ण तालिका। ये तालिका हमें आखिर क्यों दी गई है, क्या बता रही है ये तालिका? इसमें हमें ये पता चल रहा है कि एक तरफ तो कारक दिए हैं और दूसरी तरफ दी हैं उनकी विभक्तियाँ, यानी उनके चिन्ह। हमने सबसे पहले अभी आज यही पढ़ा ना कि ये सब क्या है, उनके चिन्ह है कारकों को प्रदर्शित करने के। तो अब देखिए, जब भी मैंने आपको बताया ना कि आठ प्रकार हैं, आठ अलग-अलग कारक हैं, तो उन आठों के लिए अलग-अलग चिन्हों का हम उपयोग करते हैं। मान लीजिए कि अगर कर्ता की बात हो रही है तो वहाँ पे आपको ने लगाना पड़ेगा, कर्म की बात हो रही है तो को लगाना पड़ेगा, करण कारक की बात हो रही है तो से होगा यहाँ वहाँ पे लिखा या फिर वहाँ पे के द्वारा लिखा होगा। तो आप ज़रा सोच के देखिए ना कि किसी वाक्य में मान लीजिए आपको ये पता करना हो कि ये जो कारक है ये कौन सा कारक है, ये कर्ता कारक है, करण कारक है, अपादान कारक है कि संबंध कारक है, तो इससे आपकी जो सहायता है वो तालिका से हो जाएगी, क्योंकि ये विभक्ति चिन्ह आपको एक बार याद रखने पड़ेंगे और जैसे ही फिर आप विभक्ति चिन्ह देखेंगे आपको झटपट पता चल जाएगा कि अच्छा इसका प्रयोग हो रहा है, मतलब ये ये वाला कारक हो सकता है। बाद में आपको परिभाषा तो याद हो ही जाएगी, अभी आज के वीडियो में आपको अलग से रटना नहीं पड़ेगा, समझाया ही इतने अच्छे तरीके से आपको जाने वाला है इस वीडियो में, क्योंकि और एक्चुअली बात यह है कि समझाया ही नहीं जा रहा है सरलता से, ये टॉपिक ही बहुत सरल है, है ना। किसी से भी आप पढ़ेंगे अगर एक बार ध्यान देके तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, संप्रदान। संप्रदान के लिए को का प्रयोग हो रहा है या फिर के लिए का प्रयोग हो रहा है। अपादान, अपादान मतलब मैंने आपको बताया था अलग होना, है ना, तो वो से का प्रयोग वहाँ पे होगा पृथक होने के अर्थ में। संबंध कारक अगर आप पढ़ेंगे तो का भी आएगा, के भी आएगा, की भी आएगा, कई बार रा भी आएगा, रे भी आएगा, री भी आएगा, ना, ने, नी सब आएगा। सबके उदाहरण आपको देखने को मिलेंगे आज के वीडियो में। अधिकरण कारक की बात करेंगे तो में भी आ सकता है और पर भी आ सकता है। संबोधन की बात करेंगे तो हे आएगा, अरे आएगा, रे आएगा, अजी आएगा, अरी आएगा, ओ आएगा, ए आएगा। ये सभी हम अपनी रोज़मर्रा की बोलचाल में प्रयुक्त करते हैं, शब्द सारे आते हैं, है ना, उपयोग में, तो ये सब आने वाले हैं। ठीक है, तालिका देखकर एक आइडिया मिल गया है ना, आप चाहें तो यहाँ पे अभी इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, है ना, तालिका आपके स्क्रीन पर है। अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हमें यही बताया है कि कारकों की पहचान के बारे में, कि वाक्यों में प्रयुक्त कारकों की पहचान के लिए यहाँ पे ये तालिका दी हुई है और इस तालिका से हम कारकों की पहचान सफलता से और सरलता से कर सकते हैं। ठीक, अब देखिए क्या लिखा है, क्रिया के साथ पूछे जाने वाले प्रश्न और उत्तर में मिलने वाला उनका जो है वो कारक क्या हो सकता है, एक संभावित यहाँ पे दिया है। जैसे अगर किसी वाक्य में कौन प्रश्न आया या किसने प्रश्न आया या फिर किन्होंने प्रश्न आया, तो इस बात की बहुत संभावना है कि वहाँ पे कर्ता कारक की बात हो रही है। सोच के देखिए, किसने सोहन को आम दिए, उत्तर में आप क्या बोलेंगे, श्याम ने दिए, यानी कर्ता के बारे में पूछा जा रहा है, है ना। किसने, कौन, किन्होंने, तो ये जो है ये कर्ता कारक की बात यहाँ पे हो रही है। किसे, क्या, किसको, किनको, कहाँ, ये सारे प्रश्न कैसे हैं, ये हमें कहीं ना कहीं कर्म का बोध कराते हैं वाक्य में। जब कर्म को हटा दिया जाए जो किया जा रहा है, तो उनकी जगह पर अगर प्रश्न बनाना हो, प्रश्नवाचक वाक्य, तो ये प्रश्नों का उपयोग करेंगे, ये शब्दों का प्रश्न बनाने के लिए। तो कर्म का बोध कराते हैं, इसलिए ये सारे के सारे जो हैं क्या हो जाएंगे, कर्म कारक के अंतर्गत आएंगे प्रश्न। फिर जैसे अगर पूछा गया किससे, किसके द्वारा, किन के द्वारा, अब यहाँ पे द्वारा भी आ गया ना, या किससे भी पूछेंगे तो उसका मतलब तो वही है द्वारा। तो यहाँ पे आप या हमेशा याद रखेंगे करण कारक की बात हो रही है। और अभी याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो मैं तो बोल रहा हूँ कि अभी आप भले ही याद मत रखिए, लेकिन जब हम आगे बढ़ेंगे वीडियो में एक एक भेद को अच्छे से समझेंगे तब तो ये आपको याद हो ही जाएगा। फिर जैसे कुछ प्रश्न आए किसके लिए, किन के लिए, किसे, किसको, किनको, तो यहाँ पे प्रयोग होगा संप्रदान कारक का। आप यहाँ पे संप्रदान कारक का उपयोग करेंगे, ठीक है। फिर कुछ शब्द हैं जैसे कहाँ से, किससे, किन से, तो यहाँ पे अपादान कारक आ जाएगा। किसका, किसकी, किसके, किनका, किनकी, किनके, तो संबंध कारक आ जाएगा। किसमें, किन में, किस पर, किन पर, तो अधिकरण कारक होगा। जिसे पुकारा या संबोधित या सचेत किया जाए तो वहाँ पे संबोधन कारक आ जाएगा, है ना, ठीक है। तो अब हम एक काम करते हैं, आगे बढ़ते हैं और एक एक को अच्छे से समझते हैं। हमने जो आठ भेद की बात की है ना, इन आठों प्रकारों को, आठों भेद को एक एक करके बड़ी सरलता के साथ समझ लेते हैं, ठीक। सबसे पहले लिखा है क्या, कर्ता कारक। अब ये कर्ता कारक क्या होता है, थोड़ा ध्यान दीजिए यहाँ पे। इसका विभक्ति चिन्ह हमने तालिका में क्या पढ़ा था, ने पढ़ा था, ठीक है। कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह क्या है, ने है, है ना। ये हाईलाइट कर देता हूँ, यहाँ पे लिखा हुआ है। अब देखिए पहला ही वाक्य देखिए क्या लिखा है, रोहित क्रिकेट खेलता है। दूसरा वाक्य है मीना ने गीत गाया। तीसरा वाक्य है बालकों ने सांप देखा। अब देखिए पहले वाले वाक्य में खेलता है लिखा हुआ है, है ना, खेलता है, ये क्या है, क्रिया है, बहुत बढ़िया। इसके बाद में लिखा है गीत गाया, गाया क्या है, क्रिया है। तीसरे वाले वाक्य में क्या लिखा है, बालकों ने सांप देखा, देखना क्या है, क्रिया है। तो देखा, गाया, खेलता, ये सब तो क्या है, वर्ब है ना, क्रियाएं हैं। और इन क्रियाओं को कर कौन रहा है, रोहित कर रहा है, रोहित क्रिकेट खेलता है।
मीना कर रही है, क्योंकि मीना ने गीत गाया है तो मीना गा रही है, मीना क्रिया कर रही है। और सांप देखा, किसने देखा? बालकों ने देखा। तो बालक भी क्या हो गए? क्रिया करने वाले हो गए। जो क्रिया को करते हैं, जो क्रिया को करने वाले हैं, उन्हें ही हम क्या कहते हैं? कारक कहते हैं। वो कर्ता कारक कहलाते हैं। ठीक है, तो परिभाषा क्या देंगे आप कि जिससे क्रिया करने वाले का बोध होता है उसे कर्ता कारक कहते हैं। जिससे भी वाक्य में क्या होगा, क्रिया करने का बोध होगा कि क्रिया तो हो रही है और इस क्रिया को ये कर रहा है या ये कर रही है, तो वही जो है कर्ता कारक कहलाएंगे। ठीक, तो कर्ता कारक क्या होते हैं ये आपको समझ में आ गया है। और कर्ता कारक का जो विभक्ति चिन्ह है वो क्या है? ने। तो ये आप याद रखेंगे। इसके बाद में दूसरा है कर्ता कारक के बाद में जो प्रकार है कारक का वो है कर्म कारक। कर्म कारक नाम से स्पष्ट हो रहा है, कर्म यानी क्रिया की बात होने वाली है। अब क्रिया की जब बात होगी तो इसका भी कोई ना कोई विभक्ति चिन्ह होगा, बिल्कुल है। इसका विभक्ति चिन्ह है को। ये आपको याद रखना है बच्चों कि कर्म कारक का जो विभक्ति चिन्ह है वो क्या है? को है। अब देखिए एक वाक्य को ध्यान से देखिए, राम ने रावण को मारा। अब राम ने रावण को मारा, राम क्या हो गया? कर्ता हो गया। किसको मार दिया? रावण को मार दिया। ठीक है, तो मारा ना, मारा क्या है? क्रिया है। दूसरा वाक्य पढ़िए, छवि पत्र लिखती है, लिखती है ना, लिखना क्या है? क्रिया है। हिमांशु विद्यालय जा रहा है, जा रहा है, क्या है ये? क्रिया है, बिल्कुल है। अब मुझे बताइए जो भी क्रियाएं हो रही हैं वो किस आधार पर हो रही है? ध्यान से देखिएगा। रावण, पहला वाक्य, राम ने मार दिया, किसको मारा? रावण को मारा। क्रिया हुई किसके साथ हुई? रावण के साथ हुई ना। दूसरे पत्र, दूसरे वाक्य को देखिए, छवि पत्र लिखती है, लिख तो रही है पर क्या लिख रही है? पत्र लिख रही है। ठीक है, प्रभाव क्रिया का किस पर पड़ रहा है? ध्यान दीजिए, क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ रहा है? पहले वाक्य में क्रिया का प्रभाव रावण पे पड़ा, दूसरे वाक्य में क्रिया का प्रभाव पत्र पे पड़ा, क्योंकि जब छवि ने लिखना शुरू किया तो पत्र लिखना शुरू किया, तो पत्र पे क्रिया का प्रभाव पड़ा। तीसरे वाक्य में प्रभाव किसका पड़ा? क्रिया का किस पर पड़ा? विद्यालय पर पड़ा। हिमांशु जा तो रहा है लेकिन कहाँ जा रहा है? विद्यालय जा रहा है, तो विद्यालय पर प्रभाव पड़ रहा है क्रिया का। तो ये जो शब्द हैं रावण, पत्र, विद्यालय, ये क्या है? ये कर्म कारक कहलाएंगे। ठीक है, तो अगर कोई आपसे पूछे कि भैया एक काम करो, आप तो ना कर्म कारक की परिभाषा बता दो, तो आप कैसे बताएंगे कर्म कारक की परिभाषा? सरल शब्दों में कहेंगे, जिस शब्द पर क्रिया के कार्य का फल यानी प्रभाव पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। यानी जिस पर कर्म का प्रभाव पड़े वो कर्म कारक है ना। सरल, कितना सरल है। कर्ता कारक समझ लिया हमने, उसके बाद में कर्म कारक समझ लिया। अब एक काम और करते हैं, करण कारक भी समझ लेते हैं।
लेकिन हमें यह बात भी पता है कि जब हमने कर्ता कारक पढ़ा तो उसका विभक्ति चिन्ह ने था, जब हमने कर्म कारक पढ़ा तो उसका विभक्ति चिन्ह को था। अब करण कारक पढ़ रहे हैं तो करण कारक का भी कोई विभक्ति चिन्ह तो होगा? बिल्कुल है, दो विभक्ति चिन्ह हैं करण कारक के, एक है से और एक है द्वारा। दोनों को बड़ा ध्यान से आपको जो है देखना है यहाँ पे। जैसे पहला वाक्य देखिए, उदाहरण से ना क्या होता है, चीज़ें बड़ी स्पष्ट हो जाती है, इसलिए मैं अक्सर कहता हूँ कि उदाहरण हमें ज़्यादा से ज़्यादा देखने चाहिए। जितने ज़्यादा और जितने प्रकार के उदाहरण देखते हैं उतनी ज़्यादा कंसेप्ट हमारे मस्तिष्क में क्लियर हो जाता है। पहला उदाहरण है, नियोनिका कलम से पत्र लिखती है। अच्छा एक बात बताइए, नियोनिका पत्र लिखती है ना? ठीक है। नियोनिका क्या हो गया? कर्ता कारक हो गया, वेरी गुड। लिखती है, है ना, तो ये क्या हो गया? कर्म कारक हो गया। ठीक है, किस पर प्रभाव पड़ रहा है? पत्र पर प्रभाव पड़ रहा है। ठीक है, कर्म कारक। अब मुझे बताइए, कलम से लिख रही है ना, क्रिया किस चीज से हो रही है? कलम से हो रही है। ठीक है। दूसरा वाक्य, शिकारी ने चीते को बंदूक से मारा। शिकारी ने चीते को मार दिया, काय से मारा? किस चीज से मारा? बंदूक से मारा। ठीक, ये वाक्य में ये बात आप ध्यान रखेंगे। तीसरा वाक्य है, मोहित पैर से फुटबॉल को मारता है। तो मोहित ने फुटबॉल को मारा, किस चीज़ से मारा? पैर से मारा। तो यहाँ पे आपको ये बात स्पष्ट हो जानी चाहिए कि क्रिया जिस चीज़ से हो रही है, क्रिया जिसकी सहायता से हो रही है, उसे ही हम कहेंगे करण कारक, क्योंकि वही तो कारण बना क्रिया के होने का कारण बन गया, इसलिए वो करण कारक में आ जाएगा। देखिए ध्यान से, इन वाक्यों में लिखती है, मारा, मारता है, ये सभी हैं क्रियाएं, और इन क्रियाओं को क्रमशः कलम से, बंदूक से, पैर से के द्वारा किया जा रहा है। तो आप यहाँ पे स्पष्ट रूप से कहेंगे कि यही जो है करण कारक कहलाएंगे। कोई आपसे फिर पूछेगा, बताइए परिभाषा बताइए, तो आप क्या बताएंगे कि कर्ता जिसकी सहायता से क्रिया करता है उसे करण कारक कहते हैं। कर्ता जिसकी सहायता से क्रिया करता है उस कारण को करण कारक कहते हैं। स्पष्ट है, सरल है, आसान है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं चौथे प्रकार की। आठ थे, चार हो जाएंगे इसको पढ़ने के बाद। संप्रदान कारक, नाम को ध्यान से पढ़िए, लिखा है क्या? संप्रदान। ये शब्द क्या पहले कहीं आपने सुना है? चलिए ठीक है, अभी आपको समझ में आ जाएगा, बड़ी सरलता के साथ में समझ में आ जाएगा। इसका भी एक विभक्ति चिन्ह होगा, वो है को या के लिए। ठीक है, को और के लिए, ये शब्दों का प्रयोग होता है।
इससे ही स्पष्ट हो गया के लिए यानी जिसके लिए क्रिया की जा रही है, है ना। उदाहरण से समझे, पहला उदाहरण है सूरज के लिए फल लाओ, यानी फल तो लाना है लेकिन किसके लिए लाना है? सूरज के लिए लाना है। तो सूरज के लिए लाना है, ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा संप्रदान कारक हो जाएगा। ठीक है, दूसरा वाक्य देखिए क्या है, पिताजी माँ के लिए साड़ी लाए। पिताजी साड़ी लेकर के आए हैं, किसके लिए लाए हैं? के लिए किसके बाद लगा है? माँ के बाद लगा है, माँ के बाद लगा है माँ के लिए, तो इसीलिए माँ जो है यहाँ पे हो जाएगी क्या? संप्रदान कारक। ठीक है, इसके बाद में लिखा है संदीप ने भिखारी को पैसे दिए। पैसे तो दिए हैं संदीप ने, लेकिन किसको दिए हैं? भिखारी को दिए हैं। तो भिखारी जो है वो क्या हो जाएगा यहाँ पर? भिखारी यहाँ पर हो जाएगा संप्रदान कारक हो जाएगा। बहुत ही सरल, बहुत ही सरल और मतलब ये कहिए कि बहुत ही ज़्यादा याद हो जाए बिल्कुल एक बार पढ़ के, ऐसा होता है ना, उस तरह से ये चीज़ें यहाँ पर जो है हमें समझ में आ रही है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे लिखा है कि इन वाक्यों में क्रमशः तीन क्रियाएं हैं, लाओ, लाए और दिए, और ये क्रियाएं इन वाक्यों के कर्ताओं ने जिनके लिए की हैं वे क्रमशः सूरज, माँ और भिखारी हैं। ठीक, तो अगर कोई आपसे पूछे कि परिभाषा दीजिए तो क्या परिभाषा लिखेंगे आप? बताएंगे कि जिसके लिए क्रिया की जाती है उसका बोध कराने वाली संज्ञा या सर्वनाम के रूप को संप्रदान कारक कहते हैं। संज्ञा भी हो सकती है, सर्वनाम भी हो सकता है, उसका कोई भी रूप हो सकता है जो हमें यह बताता हो कि किसके लिए क्रिया की जाती है। तो इसीलिए उसे हम क्या कहते हैं, जिसके लिए की गई है संप्रदान कारक कहते हैं। इसके बाद में लिखा है पांचवा है अपादान कारक। अपादान कारक, इसमें क्या होगा? पृथक होने का बोध होगा। क्या इसके लिए कोई विभक्ति है? हाँ है, इसके लिए से का प्रयोग होता है, से अलग होना, से। उदाहरण से समझिए, विद्यार्थी स्कूल से आते हैं। अब विद्यार्थी जब स्कूल से आते हैं मतलब कि स्कूल से वो अलग हो गए, है ना, स्कूल से आते हैं मतलब स्कूल से अलग हो गए हैं। ठीक, अब आगे देखिए क्या लिखा है, पतंग बच्चे के हाथ से छूट गई, पेड़ के पेड़ से आम गिर रहे हैं। ठीक है, तो स्कूल से आते हैं, हाथ से छूट गई और पेड़ से आम गिर रहे हैं। यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली जो बात है वो ये है कि क्रियाएं जो हैं वो है आते हैं, छूट गई और गिर रहे हैं। ये क्रियाएं अलग होने के अर्थ में है। ये क्रियाएं हमें ये बता रही हैं कि वो अलग हो रही है, अलग होने का बोध करा रही है। तो ये परिभाषा देखिए क्या लिखा है इसकी कि संज्ञा के जिस रूप से पृथक यानी अलग होने का बोध हो उसे अपादान कारक कहते हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको ये बड़ी सरलता से समझ में आया होगा। छूट गई, आते हैं, गिर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं अलग होने का ही तो बोध करा रहे हैं, इसीलिए ये अपादान कारक के अंतर्गत आएंगे। पांच समझ लिए हमने, आठ में से तीन बचे हैं तो छठा भी समझ लेते हैं, वो है संबंध कारक। किसी का किसी से संबंध बताना हो तो ये शब्द प्रयोग में आते हैं, ये अक्षर, ये चिन्ह। कौन से, कौन सी विभक्ति? का, की, के, रा, री, रे। ठीक, उदाहरण से बहुत अच्छे समझेंगे। यह मयंक का घर है, यहाँ पे का आ गया। फिर लिखा है यह राज की कार है, कार तो है लेकिन किसकी है? राज की है। संगीता हिंदी की पुस्तक पढ़ रही है, पुस्तक तो पढ़ रही है लेकिन किसकी पुस्तक पढ़ रही है? हिंदी की पुस्तक पढ़ रही है। इन वाक्यों में मयंक का घर, राज की कार, हिंदी की पुस्तक से संबंध का बोध हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। और इन वाक्यों में अमित, राज और हिंदी संबंध कारक कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे ये? संबंध कारक कहलाएंगे। कौन कौन? मयंक, राज और हिंदी, क्योंकि मयंक का घर है, राज की कार है, हिंदी की पुस्तक है। ठीक, तो परिभाषा कैसे देंगे आप? बड़ी सरलता से परिभाषा दे देंगे। संज्ञा के जिस रूप से एक वस्तु या पदार्थ की दूसरी वस्तु या पदार्थ से संबंध का बोध हो। फिर से पढ़ रहा हूँ, अच्छे से पढ़ूंगा इस बार, थोड़ा धीमे पढ़ूंगा ताकि आपको समझ में आए। तो मैं पढ़ रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। संज्ञा के जिस रूप से एक वस्तु या पदार्थ का दूसरी वस्तु या पदार्थ से संबंध का बोध हो, उसे संबंध कारक कहते हैं। इस परिभाषा में तीन चीजें हैं, एक वस्तु या पदार्थ का दूसरी वस्तु या पदार्थ से संबंध का बोध हो तो उसे हम संबंध कारक कहेंगे। मुझे उम्मीद है आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा। अब बचा है अधिकरण कारक और संबोधन कारक, दोनों को समझते हैं। अधिकरण कारक, ठीक है, अधिकरण कारक का मतलब क्या होता है? अधि शब्द आ रहा है इसमें, आधार की बात हो रही है। आधार, मैंने आपको जैसे पहले बताया था, रेखा छत पर बैठी है, बैठी तो है रेखा, लेकिन कहाँ बैठी है? छत पर बैठी है। छत, छत क्या होगा? छत होगा अधिकरण कारक। आम में मिठास होती है, ठीक है, मिठास तो है लेकिन किसमें है? आम में है, ठीक है। सिंह वन में रहता है, सिंह रहता है लेकिन कहाँ रह रहा है? वन में रह रहा है, वन है ना। तो ध्यान दीजिए, इन वाक्यों की क्रियाओं के क्रमशः जो आधार हैं वो क्या क्या है? आम, छत, वन, ये है अधिकरण कारक। इन्हें आप क्या कहेंगे? अधिकरण कारक, क्योंकि क्रिया के होने का जो आधार है वो यही है। तो आप परिभाषा देना चाहें तो कहेंगे कि संज्ञा के जिस रूप से क्रिया के आधार का बोध हो उसे अधिकरण कारक कहते हैं। संज्ञा के जिस भी रूप से क्या होता है? क्रिया के आधार का बोध होता है, क्रिया के बेस का पता चलता है, उसे अधिकरण कारक कहते हैं। ठीक, ये भी समझ में आ गया। अब बात करते हैं संबोधन कारक की। संबोधन कारक होता क्या है? ध्यान दीजिएगा, संबोधन चिन्ह होता है इसका ये वाला निशान, ठीक है। हे प्रभु सभी का भला करो, तो ये जो हे प्रभु आपने कहा जिसके बाद में चिन्ह लगाया है ना, सभी का भला करो, संबोधन के लिए प्रयोग में लाते हैं ना, किसी का संबोधन ऐसे ही तो करते हैं। हाय मैं लुट गया, हे बच्चों मन लगाकर पढ़ो, ठीक है।
तो वाक्यों के प्रारंभ में इनका प्रयोग संबोध कारक का होता है। परिभाषा क्या देंगे आप इसकी कि संज्ञा के जिस रूप से किसी को पुकारने या सावधान करने का बोध होता है उसे संबोधन कारक कहते हैं। बहुत ही सरल परिभाषा थी। आठों प्रकार, आठों भेद जो हैं वो पढ़ लिए। अब देखिए कि इन सब में कुछ कुछ विशेष बातें यहाँ पे दी हैं कि अंतर क्या है, उसे समझना बहुत ज़रूरी है। अंतर समझ लेने का मतलब है कंपेयर करना, तुलना करना, ठीक है। और इस कंपेयर करने से चीज़ें ज़्यादा समझ में आती है, ठीक है, विषय में। तो क्या लिखा है, करण कारक और अपादान कारक में अंतर। समझिएगा ध्यान से, करण कारक और अपादान कारक में अंतर की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। करण कारक क्या होता है हमें पता है, अपादान कारक क्या है ये भी हमें पता है, दोनों में अंतर क्या है ये अब पता चलने वाला है। देखिए, दोनों कारकों का जो विभक्ति चिन्ह है वो तो से है, दोनों कारकों में से जरूर आता है, लेकिन करण कारक के से चिन्ह का अर्थ सहायता या द्वारा होता है, जबकि अपादान कारक का चिन्ह से पृथकता प्रकट करता है। अपादान का मतलब बताया था ना क्या होता है, पृथक होना, अलग होने का जब बोध होता है। अब दोनों से में क्या फर्क है वो मैं आपको बताता हूँ। थोड़ा सा स्क्रीन जूम करूंगा यहाँ पे ताकि आप अच्छे से देख पाएँ। देखिए पहला वाला वाक्य देखिए, करण कारक का क्या लिखा है, सुषमा कलम से लिखती है, और दूसरा वाला क्या लिखा है, खान से कोयला निकलता है। तो जो करण कारक है जिसमें लिखा है से, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हमें पता चल रहा है द्वारा। ये जो से है ये द्वारा के लिए उपयोग में लाया जा रहा है। ध्यान से देखिए, सुषमा लिख तो रही है लेकिन किससे लिख रही है, किसके द्वारा लिख रही है, कलम के द्वारा लिख रही है, है ना। तो कलम की सहायता ले रही है, तो सहायता और द्वारा को प्रकट करने के लिए यहाँ पे करण कारक वाले वाक्य में से का प्रयोग हो रहा है। और अपादान कारक में भी एक से है, लेकिन इस से का प्रयोग जो है वो अलग होने के लिए हो रहा है। कोयला निकलता तो है लेकिन कहाँ से निकल रहा है, खान से निकल रहा है। निकलने के बाद खान से अलग हो गया वो, बिल्कुल हो गया, तो अलग होने का बोध यहाँ पे से करा रहा है। तो जिन वाक्यों में से शब्द, से चिन्ह, विभक्ति अलग होने का बोध कराए वो अपादान कारक, सहायता का द्वारा का बोध कराए वो करण कारक। दूसरे वाक्य में भी देख लीजिए और अच्छे समझ में आ जाएगा। वह रेल से मुंबई गया। किससे मुंबई गया? रेल से मुंबई गया। ध्यान दीजिएगा, रेल से मुंबई गया वो। अब वो रेल से अगर मुंबई गया है तो रेल के द्वारा गया है, रेल की सहायता से गया है, तो इसीलिए यहाँ पे जो से है वो करण कारक का है। वह मुंबई से वापस आ गया, यहाँ पे रेल शब्द नहीं आया। अब मुंबई से अगर वो वापस आ गया है तो मुंबई में वो नहीं रहा होगा, है ना। आ गया मतलब अब वो मुंबई में नहीं है, अलग होने का बोध यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। और जब वो रेल से मुंबई गया ऐसा कहा गया, तो रेल से मुंबई गया, तो वो साथ का बोध था वहाँ पे, द्वारा के लिए उपयोग में लाया जा रहा था, सहायता के लिए प्रयोग में लाया जा रहा था। तो फर्क आपको स्पष्ट हो गया होगा। अब देखिए आगे क्या लिखा हुआ है।
हाँ अब ठीक है। लिखा है कर्म कारक और संप्रदान कारक में अंतर। पहले हमने अपादान में अंतर देखा और करण में देखा, अब कर्म और संप्रदान में अंतर देख लो। ये हम चुन चुन के अंतर क्यों देख रहे हैं? क्योंकि इनमें कॉमन कॉमन विभक्तियां प्रयोग में लाई जा रही हैं, जो दोनों में लाई जा रही हैं, तो फ़र्क कैसे पैदा होगा वो हमें समझना है। कर्म कारक में जिस शब्द के साथ को जुड़ा होता है उस पर क्रिया का फल पड़ता है। कर्म कारक क्या होता है? जिसमें क्रिया का क्या पड़ रहा है? फल पड़ता है। जैसे देखिए लिखा है मनीष ने अपनी बहन को पढ़ाया। मनीष ने अपनी बहन को पढ़ाया, को जो लगा हुआ है किसको पढ़ाया है? बहन को पढ़ाया है। फिर आगे क्या लिखा है? लड़कों ने पुस्तकों को पढ़ा। संप्रदान कारक के चिन्ह को का अर्थ के लिए या के वास्ते होता है, जहाँ किसी को कुछ देने या किसी से कुछ काम करने का बोध होता है। ये देखिए फर्क वही है जो हमने परिभाषा में पढ़ा है, ठीक है ना। हमें कंफ्यूज होने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। वहाँ जब को का प्रयोग होता है तो उसका आशय के लिए, के वास्ते, के निमित्त आदि से होता है। अब जैसे देखिए यहाँ पे दोनों का फ़र्क बता दिया है। कर्म कारक में लिखेंगे हरीश सुरेश को गणित पढ़ा रहा है, और वहीं अगर संप्रदान कारक में लिखेंगे तो क्या लिखा है? गरीबों को भोजन दे दो। अब दोनों को में यहाँ पे फर्क है। क्या फ़र्क है? वही जो मैंने अभी आपको बताया था कि कर्म शब्द, कर्म कारक में जब को का प्रयोग हुआ है तो हमें यह देखना है कि क्रिया का फल किस पे पड़ रहा है। हरीश सुरेश को गणित पढ़ा रहा है तो ये सुरेश को पढ़ा रहा है ना, तो ये सुरेश क्या हो गया? कर्म कारक हो गया। लेकिन संप्रदान कारक के लिए जो को है उसका प्रयोग किस लिए हो रहा है? जिसके लिए किया जा रहा है। जैसे गरीबों को भोजन दे दो, तो भोजन देना तो है, लेकिन किसको देना है? गरीबों को देना है, गरीबों के लिए देना है, है ना। तो गरीबों के लिए और सुरेश को गणित पढ़ाया है, इसमें एक फ़र्क है, वो मुझे उम्मीद है आप समझ रहे होंगे। जैसे पहले वाक्य में लिखा है गुरुजी को प्रणाम करो, दूसरा वाक्य सॉरी, गुरुजी को प्रणाम करो, यानी प्रणाम किसको करना है? गुरुजी को करना है। और पहनने के लिए कपड़े नहीं मिले, भी नहीं मिले वहाँ लिखे है ना, वहाँ पहनने के लिए भी कपड़े नहीं मिले। कहाँ? वहाँ पहनने को कपड़े भी नहीं मिले, तो पहनने के लिए, तो लिए शब्द यहाँ पे आएगा। तो अगर शॉर्ट में बताऊं तो कर्म कारक में को वाली बात हो रही है, किसको, और संप्रदान कारक में किसके लिए, ये तो दोनों में फर्क है, लिए के लिए में और को में, ठीक। अब आगे देखिए क्या लिखा है, संज्ञा शब्दों के सब विभक्तियों में रूप। अब हमें संज्ञा शब्दों की बात करनी है और उसका अलग अलग विभक्ति में रूप देखना है, एक वचन में और बहुवचन में। जैसे कर्ता कारक की अगर बात करें तो शब्द ले लेते हैं हम लड़का। अब लड़के की अगर बात करें तो एक वचन में क्या होगा, लड़का या लड़के ने, ठीक है, यही होगा एक वचन में। लेकिन जब बहुवचन की बात आएगी तो हमें लड़कों लिखना पड़ेगा, लड़कों ने, ठीक है, को में बिंदी आएगी। मैं अक्सर कहता हूँ कि जब हम हिंदी ही पढ़ रहे हैं, व्याकरण ही पढ़ रहे हैं, तो वर्तनी पे भी तो ध्यान दें, उच्चारण पे भी तो ध्यान दें, है ना। तो हमें एक एक चीज़ पे ध्यान देना है। कर्म कारक की बात आएगी तो लड़के को हो जाएगा, ठीक है, ने से हटके को हो जाएगा। तालिका में हमने चिन्ह पहले ही पढ़े थे, मुझे उम्मीद है आप याद रखेंगे अब। तो लड़के को हो गया, और बहुवचन में क्या हो जाएगा, लड़कों को। ठीक, अगर करण कारक की बात करेंगे तो हो जाएगा लड़के से या लड़के के द्वारा, क्योंकि करण कारक पढ़ रहे हैं ना हम। और बहुवचन क्या हो जाएगा, लड़कों से या लड़कों के द्वारा। संप्रदान में क्या हो जाएगा, लड़के को, लड़के के लिए, के लिए वाली बात याद रखिएगा आप इसमें हमेशा। और बहुवचन में हो जाएगा लड़कों को या लड़कों के लिए। अपादान की अगर बात करेंगे जिसमें पृथकता का बोध हो तो लड़के से, से शब्द का यहाँ पे प्रयोग होगा और लड़कों से बहुवचन में इसका प्रयोग हो जाएगा। संबंध कारक की बात होगी तो काके की आएगा, लड़के का, लड़के के, लड़के की, ऐसे। और बहुवचन में लड़कों हो जाएगा, लड़कों का, लड़कों के, लड़कों की, इस तरह से। अधिकरण में आधार की बात होती है, है ना, पर, पर शब्द याद रखिएगा, छत पर, है ना, इस विद्यालय में, विद्यालय पर। अब देखिए लड़के में, पर, लड़कों में, पर, में और पर दोनों आएगा। संबोधन, संबोधन में हे लड़के, हे लड़कों, ऐसे ही तो होगा। कितना सरल है, है ना। ये है अकारांत पुल्लिंग शब्द। ध्यान दीजिए क्या लिखा है, आकारांत, सॉरी है ना, अकारांत नहीं है, आकारांत, यानी ऐसे शब्द के बारे में हमने देखा जिसके अंत में आ आता है। लड़का, का बोलिए, लड़का, आ निकला ना वो। मुझे उम्मीद है आपने ये सब पढ़ा है, है ना, पिछले वीडियो ज़रूर देखे होंगे आपने। फिर अकारांत पुल्लिंग शब्द, अकारांत मतलब जिसके अंत में अ आए, जैसे बालक हो गया तो कर्ता में देखेंगे तो क्या होगा, बालक, बालक ने, और बहुवचन में हो जाएगा बालक, बालकों ने। ठीक, कर्म की बात करें, कर्म कारक में तो बालक, बालक को, और बहुवचन में हो जाएगा बालक, बालकों को। ठीक है, ये जो चिन्ह, विभक्ति चिन्ह बदलते जा रहे हैं ना, जैसे ने, को, से, को, से, का, मैं, हे, ये सब क्यों बदल रहे हैं, हमने अभी तो पढ़ा है, क्योंकि ये अलग-अलग जो भेद हैं कारकों के उसके लिए बदल रहे हैं। तालिका हमने शुरू में इसीलिए पढ़ी थी, है ना। मुझे उम्मीद है अब आपको तालिका का महत्व और अच्छे समझ में आ रहा होगा। करण की बात करेंगे तो बालक से, बालक के द्वारा, द्वारा के लिए तो प्रयोग होता है, और फिर बहुवचन में वही क्या हो जाएगा, बालकों से, बालकों के द्वारा। संप्रदान की बात करेंगे तो बालकों को बालकों के लिए, और बहुवचन की बात करेंगे तो बालकों को बालकों के लिए। वही चीज़ है जो बालक बालक के लिए है, बालक को बालक के लिए, वो बहुवचन में बालकों को बालकों के लिए हो जाएगा। फिर अपादान कारक की बात करेंगे तो बालक से पृथकता का बोध हो रहा है और बहुवचन में वही हो जाएगा बालकों से। संबंध कारक की बात करेंगे तो एक वचन में रहेगा बालक का, बालक के, बालक की, या फिर बहुवचन में हो जाएगा बालकों का, बालकों के, बालकों की। ठीक, फिर अधिकरण में वही चीज़ हो जाएगी बालक में बालक पर, और बहुवचन में हो जाएगा बालकों में बालकों पर। संबोधन वही हे से शुरू होता है, हे बालक, हे बालकों। चिन्ह आपको याद रखना ही है, विभक्ति चिन्ह कौन सा प्रयोग में लाया जा रहा है संबोधन में। ठीक, तो मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया। इसी तरह से आप छात्र, मित्र, नगर, पेड़, पुत्र, देव, उन सभी शब्दों के बना सकते हैं जो अकारांत पुल्लिंग है, यानी जो पुल्लिंग भी है और अ से अंत जिनका हो रहा है। ठीक है, है सरल। अब इकारांत पुल्लिंग शब्द अगर देखें जिससे ई का ई से जिसका अंत हो रहा है और पुल्लिंग शब्द है, जैसे हाथी, ठीक, तो इसमें क्या होगा, वही सारी सिमिलर चीज़ें आएंगी, जैसे हाथी ने, हाथियों ने, हाथी को, हाथियों को, कर्ता में, कर्म में, करण में क्या होगा, हाथी से, हाथी के द्वारा, और बहुवचन में वही हो जाएगा हाथियों से, हाथियों के द्वारा। संप्रदान कारक की बात करें तो हाथी को हाथी के लिए, और बहुवचन में हाथी की जगह हाथियों हो जाएगा, हाथियों को हाथियों के लिए। जो मुख्य चीज़ इसमें आपको याद रखनी है वो क्या है, वो है विभक्ति चिन्ह, जिन्हें आपको स्मरण में रखना होगा। ठीक, अपादान में बात करेंगे तो हाथी से पृथकता का बोध हो रहा है, से से, बहुवचन में हाथियों से, संबंध में हाथियों का, हाथी का, हाथी के, हाथी की, और बहुवचन में हाथियों का, हाथियों के, हाथियों की। हो गया सरल। अधिकरण में बात करेंगे तो हाथी में या पर, हाथियों में, हाथी पर, बहुवचन में हो जाएगा। संबोधन में आ जाएगा हे हाथी, हे हाथियों, है ना सरल। चिन्ह को आपको हमेशा याद रखना है। ऐसे ही इकारांत पुल्लिंग शब्द कवि के लिए भी दिया हुआ है। एक वचन में बात करें कर्ता के लिए तो कवि ने, और बहुवचन में हो जाएगा कवियों ने। कर्म में आ जाएगा कवि को, और बहुवचन में हो जाएगा कवियों को। करण कारक में आ जाएगा कवि से, कवि के द्वारा, और बहुवचन में हो जाएगा कवियों से, कवियों के द्वारा। है ना कितना सरल। अगर संप्रदान कारक में बात करें तो कवि को कवि के लिए हो जाएगा, ठीक है, और बहुवचन में हो जाएगा कवियों को कवियों के लिए। अपादान में कवि से पृथकता का बोध होगा, यहाँ पे से अलगपन का बोध कराएगा। फिर कवि का, कवि के, कवि की, और कवियों का, कवियों के, कवियों की, संबंध की बात हो रही है, संबंध कारक प्रदर्शित होगा। अधिकरण में कवि में कवि पर, है ना, जिसमें क्रिया का जो आधार होता है उसकी बात होती है अधिकरण में, है ना, कवियों में कवियों पर। फिर संबोधन में वही हे कवि, हे कवियों, और विभक्ति चिन्ह वही लगेगा। अब फिर आ और ई के बाद में उकारांत पुल्लिंग शब्द आएंगे। उकारांत पुल्लिंग शब्द वो ऐसे शब्द होते हैं जिनका अंत ऊ पे होता है, जैसे डाकू, डाकू में बड़ा ऊ है, है ना, तो ये बड़ा ऊ वाला उकारांत पुल्लिंग शब्द है। तो डाकू, डाकू ने, डाकू, डाकुओं ने। फिर कर्म में आएगा डाकू को, डाकुओं को। करण कारक में आएगा डाकू से, डाकू के द्वारा, और बहुवचन में हो जाएगा डाकुओं से, डाकुओं के द्वारा। यानी कुल मिला के वही विभक्ति चिन्हों का प्रयोग जो है यहाँ पे किया जा रहा है। जैसे कि यहाँ पे देखिए अधिकरण में आ जाएगा डाकू में पर, और डाकुओं में डाकुओं पर, इस तरह से। फिर हे डाकू, हे डाकू, है ना। तो ये सारे विभक्ति चिन्ह हैं, आपको ध्यान इन पर देना होगा, पढ़ना होगा, उदाहरण से चीज़ें और स्पष्ट हो जाती हैं, है ना। इकारांत पुल्लिंग शब्द की बात करते हैं, जैसे गुरु, ठीक है, तो ये इकारांत पुल्लिंग शब्द होगा, है ना। सॉरी, यहाँ पे जो है क्या हो गया है, ये गलती से जो है ये टाइप हो गया है, टाइपो हो गया है, ये इकारांत नहीं है, ये छोटा ऊ यहाँ पे आएगा, मैं लिख देता हूँ एक मिनट, ये हो जाएगा उकारांत, ठीक, पुल्लिंग शब्द। तो जैसे गुरु, छोटा उ है यहाँ पे, तो गुरु ने गुरुओं को, है ना, ये हो गया गुरु ने गुरुओं को, गुरु को गुरुओं को, गुरु से गुरु के द्वारा, गुरुओं से गुरुओं के द्वारा। किसके लिए हो गया है? करण कारक के लिए। संप्रदान के लिए गुरु को गुरु के लिए और गुरुओं को गुरुओं के लिए। अपादान कारक के लिए गुरु से गुरुओं से, पृथकता का बोध हो रहा है से से। संबंध कारक में गुरु का और फिर बहुवचन में वही हो जाएगा गुरुओं का, रहेगा संबंध कारक में ही। अधिकरण कारक में एक वचन में गुरु में गुरु पर, बहुवचन में गुरुओं में गुरुओं पर। फिर संबोधन में हे गुरु और बहुवचन में हे गुरुओं। ठीक, सरल है। पुल्लिंग के बाद में अब स्त्रीलिंग वाला शब्द है, इसको भी देखते हैं ध्यान से। जैसे कि बहन लिखा है, अकारांत स्त्रीलिंग शब्द है जिसमें अ पे अंत हो रहा है, है ना। स्त्रीलिंग शब्द है तो कैसे कर्ता में क्या आएगा? बहन ने, बहनों ने। फिर कर्म कारक में बहन को, बहनों को बहुवचन में हो जाएगा। फिर करण कारक में एक वचन के लिए है बहन से या बहन के द्वारा, ठीक है, बहन के द्वारा भाई की कलाई पर राखी बांधी गई, ठीक है। तो बहन के द्वारा हुआ तो बहन जो है यहाँ पे के के पहले आ रही है, द्वारा के पहले आ रही है, तो ये जो है वो करण कारक हो जाएगी। फिर बहनों से, बहनों के द्वारा भाइयों की कलाई पर राखी बांधी गई, ठीक है, तो यहाँ पे जो बहनें हैं वो जो है ये करण कारक में आ जाएगी, भाई भी आ जाएंगे। संप्रदान बहन को बहन के लिए और बहनों को बहनों के लिए। अपादान में बहन से पृथकता का बोध हो रहा है, बहुवचन में बहनों से हो जाएगा। संबंध कारक के लिए बहन का हो जाएगा, बहन के हो जाएगा, बहन की हो जाएगा, और बहुवचन में बहनों का, बहनों के और बहनों की, ऐसा। फिर अधिकरण में बहन में बहन पर और बहुवचन में बहनों में बहनों पर, और संबोधन में हे बहन और बहुवचन में हे बहनों, इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। फिर अगर इकारांत शब्द स्त्रीलिंग देखेंगे आप, जैसे मति, छोटी ई की बात हो रही है, तो कर्ता कारक के लिए क्या होगा? मति या मति ने, और बहुवचन में हो जाएगा मतियाँ या फिर मतियों ने, ठीक है। वहीं पे अगर कर्म कारक की बात करेंगे तो होगा मति को, क्योंकि को शब्द जो है, को जो चिन्ह है, ये आप जानते हैं कि कर्म कारक के लिए प्रयुक्त होता है, बहुवचन में यही हो जाएगा मतियों को। फिर करण कारक में ये हो जाएगा मति से या मति के द्वारा, और बहुवचन में हो जाएगा मतियों से या मतियों के द्वारा। फिर इसके बाद में संप्रदान कारक में कौन सा विभक्ति चिन्ह लगता है? के लिए, और बहुवचन में ये हो जाएगा मतियों को या मतियों के लिए, ठीक है। अपादान में क्या होता है? से लगता है और पृथकता यानी अलग होने का बोध कराता है, तो एक वचन में होगा मति से और बहुवचन में हो जाएगा मतियों से। यहाँ पे जो से है वो अलग होने का बोध करा रहा है। संबंध कारक में मति का, मति के, मति की, और बहुवचन में मतियों का, मतियों के, मतियों की।
फिर अधिकरण में हो जाएगा मति में या मति पर, और बहुवचन में हो जाएगा मतियों में या मतियों पर, और संबोधन जैसे हे मति और बहुवचन में हे मतियों, इस तरह से, ठीक है। इसके बाद में इकारांत स्त्रीलिंग शब्द है जैसे सखी, तो कर्ता कारक में क्या हो जाएगा, सखी एक वचन में सखी ने, ठीक है, ने विभक्ति चिन्ह आप याद रखेंगे कर्ता कारक के लिए, और बहुवचन में जैसे सखियाँ, सखियों ने, इस तरह से। फिर कर्म में अगर बात करेंगे तो सखी का, सखी को, सॉरी का नहीं आएगा, को आएगा इसमें, सखी को, और बहुवचन में सखियों को, है ना। इसी तरह से करण कारक के हो जाएंगे, संप्रदान के हो जाएंगे, अपादान के हो जाएंगे, संबंध के हो जाएंगे, अधिकरण में हो जाएगा, सखी में हो जा, संबोधन में हो जाएगा। लेकिन चीज़ें आपको बस यही याद रखनी है कि विभक्ति चिन्ह किसके कौन कौन से हैं। अगर विभक्ति चिन्ह याद है तो सब कुछ जो है बहुत सरल है। जैसे वधू शब्द दिया है, वधू के लिए प्रयोग करके देख लीजिए। अगर उदाहरण के लिए देखना है कि अपादान कारक में क्या होगा, तो अपादान कारक में लिखा है एक वचन में वधू से, से जो है पृथकता का बोध कराएगा, और फिर वो बहुवचन में वधुओं से हो जाएगा। इसी प्रकार कर्ता में वधू ने और बहुवचन हो जाएगा वधुओं ने, कर्म में हो जाएगा वधू को और बहुवचन हो जाएगा वधुओं को। करण कारक के लिए वधू से या वधू के द्वारा और बहुवचन हो जाएगा वधुओं से या वधुओं के द्वारा। संप्रदान कारक में हो जाएगा वधू को या वधू के लिए और बहुवचन में हो जाएगा वधुओं को या वधुओं के लिए। संबंध कारक में हो जाएगा वधू का, वधू के, वधू की, या फिर बहुवचन में हो जाएगा वधुओं का, वधुओं के या वधुओं की। इसके बाद अधिकरण में हो जाएगा वधू में या वधू पर और बहुवचन में हो जाएगा वधुओं में या वधुओं पर। संबोधन जैसे हे वधू और हे वधुओं बहुवचन में हो गया, ठीक है। फिर औकारांत देख लीजिए, औकारांत जैसे गौ, गौ शब्द है, औ आ गया इसमें, तो इसमें कर्ता के लिए क्या है, गौ या गौ ने, और बहुवचन हो जाएगा गौएं या गौओं ने, ठीक है। कर्म में आएगा गौ को और बहुवचन हो जाएगा गौओं को। करण कारक की बात करेंगे तो गौ से या गौ के द्वारा और बहुवचन हो जाएगा गौओं से या गौओं के द्वारा, ठीक है। यहाँ पे जो से आ रहा है किसमें, करण कारक में, वो भिन्न है किससे, अपादान कारक से, ठीक है। यहाँ पे जो से है इसका तात्पर्य जो है वो अलग है, द्वारा के लिए है, और जो उसमें आ रहा है वो पृथक होने के लिए, अलग होने के लिए है, किसमें, अपादान में, ठीक है। संप्रदान में गौ को या गौ के लिए और बहुवचन में हो जाएगा गौओं को या गौओं के लिए। अपादान में गौ से और बहुवचन में गौओं से। संबंध कारक में गौ का, गौ के, गौ की, या बहुवचन में गौओं का, गौओं के या गौओं की। अधिकरण में हो जाएगा गौ में या गौ पर और बहुवचन में हो जाएगा गौओं में या गौओं पर। संबोधन है जैसे हे गौ और बहुवचन में हे गौ, ठीक है। चिन्ह आप याद रखेंगे हमेशा, बार बार कह रहा हूँ, है ना, संबोधन चिन्ह जो है, ठीक है। कुछ तथ्य है जो हमें याद रखना है, स्मरण में रखना है, जैसे कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप के द्वारा उसका संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ विशेष रूप से क्रिया के साथ जाना जाता है उसे कारक कहते हैं। आप समझ रहे हैं ना, कारक हमने पढ़ा है क्या होता है कि संज्ञा और सर्वनाम की अगर हम बात करें तो जिस भी रूप में संज्ञा और सर्वनाम हो उसका जब भी रिलेशन यानी उसका जब भी संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ, विशेष रूप से खास करके क्रिया के साथ जब बताया जाएगा तो आप कहेंगे कि यहाँ पे कारक की बात हो रही है। कारकों के सारे भेद हमने अभी पढ़े हैं, ठीक है। कारकों के संबंध प्रकट करने के लिए कुछ चिन्ह निश्चित हैं, इन्हें विभक्ति चिन्ह कहते हैं, कारक चिन्ह या परसर्ग कहते हैं, ठीक है। परसर्ग क्या होता है ये मैंने पिछले वीडियो में बताया था, आपने पिछला वीडियो ज़रूर देखा होगा। मुझे इस वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि परसर्ग क्या होता है, है ना। कारक आठ होते हैं, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, संबोधन, ठीक है। सबके अलग अलग विभक्ति चिन्ह है, वो मैंने अभी आपको बताया, आपको पता होंगे। कारकों के बिना वाक्य का सही अर्थ समझ में नहीं आ सकता, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने विचार ज़रूर हमारे सामने रखिएगा, जो भी आपके विचार हों, है ना। और इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। हम चाहते हैं कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं और हम जल्दी जल्दी आपके लिए वीडियो लेकर के आएँ ताकि और जल्दी मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में अगले अध्याय के साथ। और तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।